आज मैं आपके साथ शेयर करहे हूं गट्टे के पुलाव की रेसिपी यह राजस्तान की बहुत फेमस डिश है यह बनाने में बहुत ही इजी पर खाने में बहुत ही टेस्टी होती है तो आएए देखते हैं कि इसे बनाने के लिए आपको किन इंग्रीडियन्स की आवशकता होगी इसके लिए आपको चाहिए बेसन के गट्टे इसी रेसिपी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हैं एक टेबल स्पून ग्रेटेट जिंजर, एक टेबल स्पून ग्रीन चिलीज, दससे पंदरा काजू, एक टीस्पून काली मिर्च, एक टीस्पून जीरा, तीन इलाइची, तीन चार लॉंग, एक तेज पत्ता और एक स्टिक दाल जिनेगी और पहले से बॉल किया हुआ राइस, अब एक पैन में तेल गरम कीजिए और उसमें सारे खड़े गरम असाले डाल दीजिए और इन्हें 2-3 मिनिट के लिए बूनिए, उसके बाद इसमें आप अद्रक और हरी मिर्ची मिलाकर फिर से 2-3 मिनिट के लिए अच्छे से बून अब इसमें काजू एड़ करिये और उसके गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कीजिए काजू के गोल्डन ब्राउन होने पर इसमें गट्टे एड़ कीजिए गट्टे को 5 मिनिट फ्राइ करने के बाद उसमें आप आदा चमच धनिया, आदा चमच रेट चिली पाउडर और थोड़ा सा नमक आड़ करिए सव स्पाइसे को 2 से 3 मिनिट फ्राइ करने के बाद आप इसमें बॉयल चावल डाल कर अच्छे से मिक्स कर लीजिए लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला स्प्रिंकल कीजिए और ये लीजिए आपके गट्टे का पुलाओ तयार है इसे आप हरे धनिये से स्प्रिंकल करके सर्व कीजिए थैंक्स पर वाचिंग